दंदग दिसंबर में प्रदर्शित हो रही है और आमिर खान तनाव महसूस कर रहे हैं उन्हें इस बात की चिंता नहीं है कि फिल्म सफल रहेगी या असफल नर्वस्वे इस बात को लेकर हैं कि क्या फिल्म सुल्तान के आगे निकल पाएगी क्या 300 करोड कलब में शामिल हो पाएगी इस तनाव के कारण उन्होंने सिगरेट को फिर गले लगा लिया है आमिर इस बुरी आदत से कई बार छुटकारा पा चुके हैं लेकिन जब भी उनकी फिल्म की रिलिस डेट नजदिक आती है तो वे सिगरेट पीना शुरू कर देते हैं पीके डूम तीन के समय भी उनका यही हाल था कहने वाले तो यह भी कह रहे हैं कि ये आमिर का तोटका है उन्हें ध्रम हो गया है कि रिलिस डेट के कुछ जिनों पहले सिगरेट फुकना शुरू कर दो तो फिल्म हिट हो जाती है